हरियाणा से, जहां पर लोकसभा चुनाव से पहले सियासी खेला शुरू हो गया है। हरियाणा में BJP और जननायक जनता पार्टी यानी JJP गठबंधन टूट गया है। सूत्रों के मुताबिक BJP और JJP में हरियाणा के लिए लोकसभा सीटों पर बात नहीं बन पाई है, जिसकी वजह से ये गठबंधन टूट गया है और मनोहर सरकार को पूरी कैबिनेट के साथ इस्तीफा देना पड़ा। विधायक दल की बैठक में कुरुक्षेत्र से BJP के सांसद नायब सिंह सैनी को नेता चुना गया है। नायब सिंह सैनी हरियाणा के नए मुख्यमंत्री होंगे। उन्होंने राज्यपाल से मुलाकात करके सरकार बनाने का दावा पेश कर दिया है। वो शाम पांच बजे मुख्यमंत्री पद की शपथ लेंगे। वहीं दूसरी तरफ खबर यह है कि दुष्यंत चौटाला के फार्म हाउस पर JJP के विधायकों की बैठक हुई है, जिसमें दस में से सात विधायक नहीं पहुंचे हैं। हरियाणा में मुख्यमंत्री का चेहरा बदले जाने पर कांग्रेस नेता कुमारी शैलजा ने निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि BJP चेहरा बदले या नकाब, विकल्प कांग्रेस ही है।
गठबंधन क्यों टूटा, क्या कारण हुआ, इसके बारे में पता चलना चाहिए। भाई आप देश भर में घूम रहे हैं, कभी किसी से गठबंधन कर रहे हैं, कभी किसी से कर रहे हैं, लेकिन हरियाणा में पाँच साल आपने सरकार चलाई और जितनी बुराइयां थी आप एक धड़े के ऊपर थोप थोप कर अपने आप को पाक साफ दिखाना चाहते हैं, मुख्यमंत्री को बदल रहे हैं और ये सोचते हैं कि अब इस तरह का एक और नकाब अपने चेहरे पर लाएंगे और ये कि हरियाणा की जनता को फिर से बरगला देंगे, ऐसा नहीं होगा।
हरियाणा में क्यों टूटा BJP-JJP गठबंधन और क्यों बदल गई खट्टर सरकार, आज आवाज अड्डा में इसी पर करेंगे बड़ी चर्चा शाम सात बजकर सत्तावन मिनट पर।